He must have had exposure to more affluent situation than people. Brahman होने के कारण, उसका जो exposure था, exposure मतलब अनुभाव, उसका जो अनुभाव था, वो ज्यादा effluent situation में था, ज्यादा सम्रिध, effluent यहने सम्रिध, In that society lives affluent people, उस society में वहाँ जो flats बने हैं, उसमें सम्रिध लोग रहते हैं, ज्यादा सम्रिध, उसे कहते हैं effluent, right? So, A-W-F-U-L-I-E-N-T, affluent मतलब सम्रिध, ज्यादा अच्छी स्थिति में और ज्यादा अच्छे लोग के बीच में हो सकता है, उसे काम करने का अनुभाव रहा हो, इसी लिए वो वहाँ पहुंच गया, He had the ability to look cheerful at all times, हमेशा वो खुश रहता था, यहां देखिए, सब्बू के अच्छे गुणों की बात कर रहा है, यह सब्बू के गुणों की बात कर रहा है, ऑथर is trying to explain the character of सब्बू, सब्बू, education, सब्बू, work in hard times, struggled in hard times, उस जमाने में वो मेक अप में काम करना शुरू किया, जब फिल्म चलेगी कि नहीं, फिल्मी दुनिया क्या है, यह कुछ नहीं मालम था, so he had come through a hard way, अप, और उसकी एक खास्य थी कि हमेशा वो खुश दिखाई देता था, he had the ability to look cheerful at all times, हमेशा खुश दिखने की उसमें ख्षमता थी, ability मतलब ख्षमता होना, किस बात की ख्षमता थी, हमेशा खुश दिखने की, मस्त रहता था वो, खुश रहता था, सुबू, और हमेशा खुश रहता था, तब भी खुश रहता था, जब सिनेमा फ्लॉप हो जाती थी, तो भी, even after having had a hand in a flop film, किसी flop film में भी, यदि उसने कुछ काम किया हो, तो भी हो खुश रहता था, हमेशा मुश्कराते रहता था, खुश दिखाई देता था, he always had work for somebody, उसने हमेशा किसी दूसरे के लिए काम किया हो, वो अपने स्वैम के लिए कभी काम करें नहीं पाया, he always had work for somebody, उसके पास हमेशा दूसरों के लिए काम था, he could never do things on his own, वो स्वैम कुछ काम नहीं कर सकता था, दूसरों के लिए उसके पास हमेशा काम था, अपने स्वैम के लिए कुछ नहीं कर सकता था, अपना स्वैम कुछ नहीं कर सकता था, but his sense of loyalty made him identify himself with his principle लेकिन वो इतना loyal था इतना अपने boss के प्रति समर्पित था principle मतलब मुख्या इसकूलों में principle होते हैं न प्राचारे उसका दूसरा आर्थ है मुख्या चुकि प्राचारे मुख्या होते हैं इसलिए से principle बोलते हैं तो यह जो सुब्बु था सुब्बु वोज अल्सो sense of loyalty loyalty मतलब तो आप जानते हैं किसे के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित होना sense, समझ तो वो पूरी तरह से समर्पित था किसके प्रति? अपने boss के प्रति इतना ज़्यादा कि he identify himself with his principle completely वो उसको लोग boss के साथ ही जोड़ के देखते थे इतना ज़्यादा समर्पित था वो boss के हमेशा हां में हां मिलाना या क्या जो भी था पर वो पूर्ण रूपेन समर्पित दिखाई देता था अपने boss के प्रति निश्ठावान दिखाई देता था समर्पित दिखाई देता था प्रिंसिपल के लाप के लिए अपने मुख्या के लाप के लिए वो अपने सारी रचनात्मक्ता को डाल दिया था जोग दिया था था मतलब पूरी तरह निश्चावर था समर्पित था निश्ठावान था turn मतलब बदल देना और turn मने mode he turned his entire creativity मतलब रचनात्मक्ता to his principles advantage अपने मालिक के फायदे के लिए उसने अपनी पूरी जो रचनात्मक्ता रचनात्मक्ता गुण था उसको समर्पित कर दिया था मतलब आप सोच सकते हैं कि सुबू कितना loyal रहा होगा he was tailor made for films वो film के लिए tailor made था tailor made मतलब क्या होता टेलर मने दरजी और tailor made मतलब दरजी जैसा बनाता है बिलकुल fit उसी के लायक कपड़ा बनाता है दरजी तो ये शरीर के लायक बनाता है जिसका नापो लेता है उस शरीर के लायक बनाता है तो ऐसा लगता है आप बजार जब जाते हैं और वहां आपने एक शर्ट पहनी और शर्ट आपको बढ़िया आई तो आप क्या बोलेंगे इस शर्ट इस टिजड सो वेल एज इप टेलर मेड ऐसा लगता है कि ये मानो शर्ट मेरे लिए ही बनी तब कहते हैं टेलर मेड तो यह आपर ऐसा था कि ऐसा लग रहा था कि ये जो आदमी है ये फिल्म के लिए ही बना हुआ है ये टेलर मेड फर फिल्म यहां एक आदमी था जिसे कमांड करके प्रेरित किया जा सकता था आदेश दे के प्रेरित किया जा सकता था who could be inspired to be inspired मतलब प्रेरित होना जिसे प्रेरित किया जा सकता था he is inspired when commanded to command मतलब आदेश देना आदेश दे कर भी उसे प्रेरित किया जा सकता था ये वो आदमी था here was a man the rat fights the tigress underwater बहुत बढ़िया एक उकती है जहाँ पे inverted काम में the rat fights the tigress underwater चुहा जो है वो tigress female tiger की बात वरी है उससे पानी के अंदर लड लेगा and kills her और उसको मार भी डालेगा but takes pity on the cubs and tends them lovingly लेकिन कब जो है कब याने शेर का बच्चा टाइगर का बच्चा कब सी यू बी कब याने बच्चा उनके बच्चों पर दया करेगा pity याने दया बच्चों पर दया करेगा और उसको पालेगा भी tend करना याने पालन पुशन करना to tend मने पालन पुशन करना so he will tend the rat will kill the tigreese under water we'll fight with the tigreese, we'll kill it but we'll take care of the cub I don't know how to do the scene I don't know how to do the scene ऐसा वो कभी नी बोलेगा This is a sentence I don't know how to do the scene The producer would say And Shubhu would come out with four ways producer जो है जो सिनेमा बनाने वाला है यदि सिनेमा कोई साब बन रहा है किसी की शूटिंग हो रही हो तो कई बार ऐसा मौका आता है जब producer समझ नी पाता कि ये scene कैसे बनाए कौन सा scene अच्छा रहेगा उस scene में क्या क्या रहना चाहिए कैसे रहना चाहिए और वो समस्या में उल्जा हुआ है एक और वहाँ सुब्बू में ये क्षमता थी कि वो चार-चार हल लेके आ जाएगा Four solutions He will bring four options He was such a brilliant guy Four ways of rat pouring affection on its victims' offspring चार-चार rat pouring affection मतलब क्या हुआ To pour मने डालना चूहे जैसा प्यार डालना उडेलना Affection मतलब स्ने है चूहे जैसा जो चूहे कि मैं बात कर रहा हूँ जो अपने टाइगरेस को तो भले मार दे उस पर हमला कर दे लेकर उसके बच्चे को पालेगी चूहा प्यार करेगा चूहे देगा उसी प्रकार सुबू जी भी थे जो एक प्रोडूसर यदि कभी समस्या में हो कि ये क्या दिरिश यहां पे बनाएं सिनेमा के लिए तो ये जनाब चार-चार आप्शन लेके आ जाते थे मानो और बिलकुल समर्पित तरीके से रैट पोरिंग एफेक्शन और इट्स विक्टिम आफ इस्प्रिंग विक्टिम मतलब शिकारी शिकार विक्टिम याने शिकार तो रैट का विक्टिम को क्या कौन था आफ टाइगरेस और आफ इस्प्रिंग मने बच्चा टाइगरेस के बच्चे याने कब आफ इस्प्रिंग याने बच्चा रैट ओ डबल एफ एस्पी आराइनजी आफ इस्प्रिंग याने कब यहां पर कब और वैसे आफ इस्प्रिंग मने बच्चा किसी का भी बच्चा, आफ स्प्रिंग कहलाता है, तो यहां पर वो मानो एक और प्रोडूसर समस्या में उल्शा हुआ है, यहां बिल्कुल चार चार आप्शन लेकि आ जाएंगे, मानो ऐसे कि जैसे कि पूर अपना स्ने है, उसने उंडेल दिया हो, किसने? सुब्बू ने, क अपना पूरा स्ने कप पे उंडेल देता, the producer would say and सुब्बू would come out with four ways of the rat producing affection, rat pouring affection on its victims of spring, good, but I am not sure if it is effective enough, inverted comma, यह किसने कहा, producer, हो सकता है, producer बोले, अच्छा, तुमने चार आप्शन बताया है, तो ऐसा कर सकते हैं, लेकिन हो सकता है, यह प्रभावशील ना हो, प्रभावशाली ना हो, effective यह प्रभावशाली, good, but I am not sure, मुझे नहीं लगता कि यह प्रभावशाली रहेगा, सुबू, तुमने जो सीन का द्रिश्य, create किया है, बताया है, मज़ा नहीं आ रहा है, कोई प्रभावशाली रहेगा, ऐसा नहीं लग रहा है, जैसे ही ऐसा होगा, effective enough, मतलब पर्याप प्रभावशाली, enough मने पर्याप, तो हो सकता है, वो चार option लाए, और यहाँ producer बोले नहीं, मज़ा नहीं आ रहा है, तो सुबू जो है, सुबू वुट कम forward in a minute, with 14 more alternatives, सुबू जी ऐसे थे, कि वो और दरजन भर, alternative लेके सामने आ जाते थे, इतना दिमाग चलता था, इतना तेश था वो, He was such a smart guy, और smart तो था ही, he was very loyal, very affectionate, very dedicated, समर्पित, निश्ठावान, सब था उसमें, हमेशा तयार रहता था अपने मालिक के लिए, सब कुछ करने के लिए, मालिक को बस समस्या में न देखे, और मालिक समस्या में दिखाई दिया, तो तुरन, उसके, उसकी समस्या के निराकरण के लिए, वो तयार रहता था, जैसे है उदाहरन, उसमें ख्यमता थी कि बारा, पंदरा, आल्टरनेटिव ले के आ सकता था, वो, he would bring so many alternative, and in a minute, सुबू would come out with 14 more alternatives, film making must have been, and was so easy with a man like सुबू, सुबू जैसे आदमी के साथ, film बनाना, बहुत सरल काम रहा होगा, must have been easy, सुबू जैसे आदमी के साथ, चिनेमा बनाना, एक बहुत सरल काम रहा होगा, सुबू जैसे आदमी के आज़ पास होने ते, with सुबू around, with you around, I feel happy, तुम्हारे आज़ पास रहने से मुझे खुशी होती है, I love with animals around, जैन्वरों के आज़ पास रहने से मुझे बड़ी खुशी होती है, so with सुबू around, producer must have found film making much easier, क्योंकि सुबू के पास हर समस्या का निराकरन होता था, solution था, समर्पित था, खिर निश्ठावान था, तो क्यों नी रहेगा, and if ever there was a man who gave direction and definition to Germany studio, और यदि कोई आदमी था, जो जैमिनी स्टूडियो में direction करे, उसको परिभाशित करे, और यदि कोई ऐसे व्यक्ति था, जिसने जैमिनी के golden years में, उसके surrounding काल में, उसको बहतर परिभाशित किया हो, जैमिनी स्टूडियो को बहतर image दिया हो, तो उसके लिए सुबू ही जिम्मेदार था, it was सुबू and सुबू alone, देखिए सुबू के बारे में कितनी अच्छी बातें यहाँ आथर बता रहे हैं, और यह आपके लिए भी प्रेणा की बात है, क्या क्या quality होनी चाहिए, आगे बढ़ने के लिए, that is all mentioned here, सुबू had a separate identity as a poet, सुबू जो है, एक कवी के नाते, उसकी एक अलग पहचान थी, identity मनें पहचान, identity card याने पहचान पत्र, सुबू had a separate identity, एक अलग पहचान थी उसकी, किस रूप में? एक कवी के रूप में, and though he was certainly capable of more complex and higher forms, और यद्यपी, दो मतलब यद्यपी, he was capable of, वा समर्थ था, यद्यपी वा और ज्यादा जोखिम भरे, complex और ज्यादा उंचे स्तर के काम करने के लिए सक्षम था, समर्थ था, he deliberately chose to address his poetry to the masses, उसने जान बूझ कर, deliberately मतलब जान बूझ कर, deliberately उसने जान बूझ कर, अपनी कविताएं जनता को समर्पित की थी, he chose to address, देखें, choose, chose, chosen, choose करना मतलब चुनना, और यहाँ C.H.O.S.E. उसका भूझ काल है, chose मने चुनना, he chose to address, to address मतलब समर्पित करना, उनको देना, उनके लिए लिए लिखना, किनके लिए, मासिस, यानि जनता जनारदन के लिए, वो कविता लिखता था, यद्यपी उसमें बहुत बड़ी क्षमता थी, और उसे इस्तर की कविता लिखने की, और एक पोएट के नारदन एक अलग उसकी जो पहचान थी, और उसके अलावा वो ज़्यादा जटिल, गूड, कविताएं लिखने की क्षमता रखता था, लेकिन उसमें जनता के लिए कविता लिखी, और जान बूच कर लिखे, डिलिबरेटली मतलब जान बूच कर, यू डिलिबरेटली केम लेट टू माई हाउस, तुम जान बूच कर मेरे घर लेट आए, यू डिलिबरेटली पुश्ड मी, तुमने जान भूज कर मुझे धक्का दिया जान भूज करके का उल्टा क्या होगा? अन्जाने में अन्जाने के लिए अंग्रेजी में क्या है? अन्नोइंगली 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 मतलब अन्जाने में नो, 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 I did not push you deliberately it was unknowingly done वो अन्जाने में हो गया राइट? So, here we come So, असो कमितरन सेज कि शुबू जो थे उनमें बहुत बड़ी quality थी एक अच्छे स्थर के poet भी थे अच्छे कभी भी थे पहचान थी और इतनी समर्थिता भी थी कि वो और अच्छी कभीता लिख सकते थे और ज़्यादा उंचाईयों पर पहुँच सकते थे higher forms और ज़्यादा उंचाईयों पर पहुँच सकते थे लेकिन जान बूज कर उन्होंने जन्ता के लिए कभीता लिखी His success in films overshadowed and dwarbed his literary achievement फिल्मों में उनकी सफलता ने उनकी साहितिक जो उपलब्दियां थी उनको छपा दिया उनको बॉना बना दिया overshadow कर दिया मतलब किसी के किसी के दौरा छपा दिया जाना overshadowed I am overshadowed by the personality of my neighbor मैं अपने परोसी के personality के चाया में दब गया हूँ right so overshadowed his films overshadowed what his literary skill उनकी जो साहितिक शमता थी वो छुप गई कहां film के कारण और उसको बॉना बना दि dwarf मतलब बॉना to dwarf मतलब बॉना बनाना छोटा बना दिना तो दूसरेश अथर आथर is trying to say that he was excellent in the film industry his literary work but his work in film made him more famous कई बार होता है नहीं I am excellent in football but at the same time I am very good at in politics तो मेरी जो football की जो skill है उसको लोग भूल गया हो politics में जाज रखता हूं और आजनीती मेरी ज्यादा अचर चित है so I am overshadowed my football skills are overshadowed by my skill in politics and my skill in politics had dwarfed my football skills so similarly here this man his successes in his film overshadowed and dwarfed his literary achievement उनके साहित्य को प्लब्दियों को उसने बौना बना दिया सा फिल्म ने उसके फिल्म की सफलताओं ने और so his critics felt कम से कम उसके आलोशकों का तो यही कहना था critics मतलब आलोचक and so मतलब और कम से कम कम से कम मतलब नियून तम नहीं कम से कम मतलब जैसे हम कहते हैं और कम से कम तुम तो मत बोलो बहुत सारी ट्रूली वास्तों में औरिजिनल मतलब मूल बहुत सारी वास्तों में उसने मूल ट्रेफल मूल स्टोरी पोएम्स लिखी स्टोरी पोएम्स इन फोक रिफ्रेइन लोक रंग में रिफ्रेइन मतलब लोक संगीत फोक रिफ्रेइन मने लोक फोक मने जनता फोक फोक मने फोक फोक मने जनता लेकिन फोक म्यूजिक मतलब लोक संगीत फोक डांश लोक नृत्य फोक सांग लोक गीत छतीत गल का अपना folk dance है हर क्षेत्र का अपना folk dance होता है हर संस्कृति का तो यहां पर author is saying that he composed many original story poems कथा कविताएं कथा कविताएं story poems ऐसी लंबी-लंबी कविताएं जो जिसमें कथा हो किसी कहानी को लेकर कविता लिखना उसे कहते हैं story poems so he wrote many poems in folk refrain refrain मतलब क्या होता है बार बार जो repeat होता है refrain और एक to refrain मतलब होता है दूर रहना refrain from bad habits if you are a good boy refrain from bad habits यह तुम अच्छे लड़के हो तो बुरी आदितों से दूर रहो और refrain मतलब बार बार बोलने वाली line बोलने वाली आवाज बोलने वाला संगीत धुन उसे refrain कहते हैं so जहां पर in folk refrain and diction diction मतलब लहज़ा folk संगीत के लहज़े में हर folk संगीत का एक अपना तरीका होता है बोलने की शहली 36 गड़ी dance जब आप देखेंगे या 36 गड़ी संगीत सुनेंगे पंडवानी पंडवानी क्या है it is a story poem लंबी के कहानी है जिसको कविता के रूप में उसको जब गाते हैं तो एक खास तरीके की dress पहनी जाती है जिसे folk dress कह सकते है और उसको खास आवाज में 36 गड़ी भाशा में एक खास लहज़े में बोला जाता है so that is called folk refrain तो उसको folk तरीके से बोला मने लहज़े and also wrote a sprawling novel or sprawling मने बहुत विशाल sprawling मने विशाल you have a sprawling bungalow Amitabh Bachchan has a sprawling bungalow in Mumbai titled आशिरवाद Amitabh Bachchan का बहुत बड़ा विशाल bangla है बंबाई में जिसका नाम है आशिरवाद sprawling मने विशाल so he wrote a very sprawling novel बड़ा विशाल उसने उपन्यास भी लिखा और उस उपन्यास का नाम क्या था थिलना मोहन अंबल थिलना मोहन अंबल उस उपन्यास का नाम था with dozens of very deftly egged characters deftly मतलब बड़ी बारीकी से सोच समझ के साथ बड़ी कुशलता से egged character बड़ी कुशलता से बनाएं गया चरित रहें उसमें किसमें उस novel में कैसा novel विशाल novel जो था जो सुबू ने लिखा है उसमें जो characters लिए गये हैं बड़ी बारीकी से बड़ी सोच समझ कर बहुत सोच समझ कर उस कहानी के characters को तै किया सुबू ने dozens of very deftly egged character बहुत सारे उसमें हैं dozens मतलब दर्जनों दर्जन नहीं दर्जनों दर्जनों उसमें जो character हैं अलग-अलग नाम हैं बड़ी बारीकी से उन character के व्यक्तित को कभी ने सुबू ने अपनी story पोयम में बताया है he quite successfully recreated the mood recreate मतलब पुनर सापित करना पुनर बनाना सुबू quite successfully सुबू ने बड़ी सफलता पूरवा उस पुष्टक में mood और manner तरीका देवदासियों का उसमें बताया है देवदासी कौन होती थी देवदासियां पुराने जमाने में राजदर्बारों में या धनाडिक गर्ग के घरों में खासकर मंदिरों में जो रित्य करती थी इनके बारे में आपको और विस्तार से अध्यन करने की जरुस है देवदासियों का इतिहास एक बहुत रोचक इतिहास रहा है और बड़ा रिच इतिहास रहा है वेरी रिच हिस्ट्री देहाद देवदासियों प्रथा कुछ वर्षों पूरव तक चालीस पचास वर्षों पूरव तक थी अब वो प्रथा पूरी तरह लुप्त प्राय हो गई है बट स्टडी अब देवदासियों विल रिभील मैनी मैनी इंट्रेस्टिंग फीचर्स पर पास हिस्ट्री बोट इंट्रेस्टिंग एंड साद बोट कैंड अब पिक्चर विल कम आउट अब देवदासियों स्टोरी यहां पर वो कहता है कि सुबू ने जो लिखा है देवदासियों पर वो बड़ा लाइवली है पूरा रीक्रियेट कर दिया है मानों जीवन्त बना दिया रीक्रियेट करना मतलब जीवन्त बना दिया सफलता पूरुवक उसने उस काल की बीसवी शताबदीश के शुरुवात में जो देवदासी प्रथा थी उसको अपनी इस स्टोरी पोयम में एक तरीके तरह मानों जीवन्त कर दिया हो इतनी बढ़िया कविता लिखा है उसमें सुबू ने इतना बढ़िया उपन्यास है वो मोटा वाला जो है He was an amazing actor और बहुत अच्छा actor भी है Amazing मतलब शांदार You amazed me बहुत तुमने मुझे चौका दिया तुमने मुझे चौका दिया और amazing मतलब शांदार He was an amazing actor He never aspired to lead roles To aspire करना मतलब किसी चीज के लिए ललक होना He never aspired उसमें कभी उसमें कभी ललक नहीं रखी किस चीज की? To be an actor Actor बनने के लिए कभी भी उसने इच्छा नहीं दिखाई I aspire To be a part of your team मैं आपके टीम का हिस्सा बनने की ललक रखता हूं तीव रिच्छा रखता हूं लेकिन यहां सुमू never aspired to become an actor He was a poet He was a big novelist He wrote novel Voluminous big novel जिसमें उसने देवदासी प्रसा पर भी लिखा है काफी And successfully he showed the mood and manners of देवदासी देवदासी के व्यवहार और देवदासीयों के जीवन में जो उतार चलाओ हैं बड़ी सफलता पूरवकिस ने उस किताब में लिखा है Main नहीं Main का उल्टा होता है Subsidiary Main Industry और Subsidiary Industry जैसे अंग्रेजी में Ancillary Industry भी कहते हैं मुखे उद्योग और मुखे उद्योग से जुड़े हुए छोटे छोटे कुछ उद्योग खुल जाते हैं उसे कहते हैं Subsidiary Industry जैसे मुखे उद्योग क्या हुआ लोहा का कारखाना अब लोहे के कारखाने से ये तो में हो गया अब Ancillary या Subsidiary Industry क्या है लोहे के कारखाने से राख निकलती है उस राख से इट बनाना यह एक साइब डिओक सबसीडियरि इंडस्ट्री लोहे के कारखाने से बहुत सारा वेस्ट लोहा निकलता है शोटा उस वेस्ट लोहिस को उस वेस्ट निकालने की इंडस्टि भी एक होती है तो तो यहां पर और कह रहा है कि सुभू main role तो कभी नहीं किया हमेशा वो secondary role किया subsidiary role किया लेकिन subsidiary role भी इतना शांदार कि main character जो होता था वो भी पीछे हो जाता था He performed better than the main players जो filmों में जो main hero hero रहते था उन्से भी जादा अच्छी acting कर लेता था He had a genuine love for anyone He came across जो भी उससे मिलता था जिससे भी वो टकराता था to come across मतलब आमना सामना होना to come across जिससे भी उसका सामना होता था उसके साथ वो genuine love के साथ मिलता जैन्मिन मतलब सच्चा प्यार के साथ मिलता दिखावा नहीं करता था कभी भी उसने दिखावा नहीं किया वो हमेशा बड़े प्यार से और सच्चे प्यार से मिलता था तहे दिल से मिलता था main player so he performed better than the supposed main players he had a genuine love genuine मतलब वास्तविक सच्चे love for anyone he came across at his house अपने आस पास जब भी उसका किसी से सामना होता था तो बड़े प्यार से मिलता था बड़े स्ने से मिलता था and his house was a permanent residence for dozens of near and far relations उसका जो घर था वो दर्जनों रिष्टेदारों से भरा रहता था his house was permanent resident इस्थाई निवास बन गया था दर्जनों लोगों के लिए जो उसके निकट के रिष्टेदार थे या दूरस्थ रिष्टेदार थे near and far निकट के और दूरस्थ far मने दूर far मने रिमोट मने दूर far मने दूर तो जो उसके रिमोट रिलेटिव थे दूर से भी जो रिष्टेदार थे और निकट के भी जो रिष्टेदार थे उन सब के साथ उसके बड़े अच्छे संबन थे और ये सब रिष्टेदार जिनकी संख्या दर्जनों थी वो उसके घर में एक तरीके से स्थाई निवासी जाते रह रह रहे थे and acquaintances acquaintances मने परिचित relatives and acquaintances acquaintance मतलब परिचित right acquainted to be acquainted with मतलब मालूम होना परिचित होना I am not acquainted with my principle मेरा मेरे principle से कोई परिचित नहीं है मैं नहीं जानता कौन है to be acquainted with मतलब परिचित होना और मालूम होना I am not acquainted with the art of driving कार चलाने की कला से मैं वाकिफ नहीं हूँ वो हाँ भी बोलते हैं I am not acquainted with so acquaintance मतलब परिचित so दर्जनों परिचित लोग दर्जनों रिष्टेदार लोग उसके घर में रहते थे permanent डले रहते थे डले रहना इतना वो केरफरी बिंदास आदमी था सबको प्यार करता था बड़ा अच्छा लेखक भी था कभी भी था देवदासी प्रसाप इतना बढ़ी है लिखा था अपने बास को पूरी तरह समर्पित था क्या नहीं था उसमें अच्छा नहीं था अच्छा अच्छा नहीं था अच्छा अच्छा एक तो नहीं होता है जिसको हम कहते हैं ज्यावरन का नेचर और एक नेचर मतलब प्रवृति मेरा नेचर अच्छा नहीं है कुछ लोग कहते हैं कि उसका नेचर बड़ा अच्छा है तो प्रवृति प्रकृति सभाव तो इट वाद अगेंज सुब्बू नेचर ये सुब्बू के सभाव के खिलाब था कि वो ये जाने कि इसके घर में कितने लोग खा रहे हैं और कितने लोग को वो खिला रहा है सपोर्ट कर रहा है उसके नेचर मनी था अर्था बड़ा बिंदास आजमी था खुले दिल का आजमी था कते ही वो इस बात के लिए चिंतित ही नहीं था सोचता भी नहीं था कि मेरे घर में कितने लोग हैं किनको खिलाना पिलाना कितने लोग मेरे हां रह रह रहे हैं मैं कितनों पर खर्चा कर रहा हूं He was never bothered about it It was, it seemed to seem मने महसूस होना जैते मैंने पहले पहले बताया It seemed against subul nature to be even conscious, conscious होना मतलब जागना सजग होना That he was feeding, to feed मने खिलाना पिलाना The bird is feeding the baby, bird जो है अपने बच्चों को खिला रही है So, it seemed against subul nature to be even conscious That he was feeding and supporting so many of us Support करना, इतने लोग को वो, इतने लोग का खर्चा वहन कर रहा है, इतने लोग को खिला पिला रहा है कितने लोग को यह जानने का उसको समय ही नहीं था, उसको उसकी चिंता ही नहीं थी बड़ा खुले दिल का आदमी था Such a charitable and improvident man ऐसा दयावान व्यक्ति इतना दयालू, इतना लापरवाव आदमी Such a charitable and improvident man Such a charitable, इतना दयालू, इतना लापरवाव व्यक्ति And yet he had enemies और फिर भी उसके दुश्मन थे यह author का कहना, author आश्यर कर रहा And yet he had enemies आप आश्यर सुचक्चिन देख सकते हैं वहां लिखा, डला हुआ है आश्यर सुचक्चिन को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं Mark of exclamation तो exclaim करना मने आश्यर करना Mark of exclamation मतलब अश्यर करना सुचक्चिन तो इतना बढ़ी आदमी, इतना लापरवा आदमी इतना जिंदा दिल आदमी, इतना बिंदाद आदमी फिर भी उसके दुश्मन थे Was it because he seemed so close and intimate with the boss क्या यह इसलिए क्योंकि वो अपने boss के इतना निकट था उसका इतना स्लेही था उसके इतने पास था क्या इसलिए उसके दुश्मन थे क्या लोग author is asking himself questioning author खुच सोच रहा है मित्राशो का मित्रन सोच रहा है कि क्या हो सकता है जिसके काना उसकी लोग बुराई भी करते हैं इतना खुले दिलवल आजमी और वोजी in general resembled a psychophant to resemble मतलब मिलान होना to resemble मतलब वैसा दिखाई देना my son resembles me मेरा लड़का मेरे जैसे दिखाई देता है this building resembles a fort ये building जो है वो एक किले जैसी दिखाई देती है this picture resembles that particular picture ये चित्र जो है वो इस चित्र के जैसा दिखाई देता है to resemble और इसके बाद psychophant मतलब क्या होता है psychophant मतलब जो लोग जिसको हम हिंदी में कहते हैं सस्ती हिंदी में चमचा गिरी करने वाले psychophant जी हुजूरी करने वाले हां में हां मिलाने वाले ये अच्छी चीज नहीं होती हां में हां मिलाना जी हुजूरी करना ये बुरी क्वालिटी है तो author कह रहा है कि इतने सब अच्छे गुण होते हैं उसके दुश्मन क्यों थे क्या इसलिए क्योंकि वो अपने बॉस के बहुत निकट था वो बॉस इसको बहुत पसंद करते थे या इसलिए कि वो उसका जो चाल चलन था उसमें थोड़ा सा जी हुजूरी जैसा दिखाई देता था हां में हां मिलाने वाला उसकी परस्नेलिटी थी डेमियेनर मतलब व्यक्तित्व चाल चलन डेमियेनर डेमियेनर मतलब चाल चलन तो उसका जो चाल चलन था वो एक जी हुजूरी करने वाले व्यक्ति जैसा दिख रहा था क्या इसलिए वो लोग उसके दुश्मन थे और his readiness to say nice things about everything या क्या इसलिए लोग उससे नाराज थे उसके दुश्मन थे क्योंकि वो हमेशा हर चीज के लिए अच्छा कहने के लिए तैयार रहता था his readiness तैयार रहना to say nice things about everything हर चीज में अच्छी बात कहने का जो इसका गुण था हर चीज में अच्छा ही देखने का जो गुड़क था या अच्छा कहने का जो करकर to say nice thing क्या इसलिए भी लोग उससे नाराज रहते हैं किसलिए रहते थे मैं नहीं जान पा रहा हूं in any case चाहे कुछ भी हो in any case मतलब चाहे कुछ भी हो there was this man in the makeup department who would wish the direst things for subbu there was this man in the makeup department who would wish the direst things for subbu यहां कम तकम एक विक्ति तो ऐसा था जो subbu के बारे में ना बुरा करें इन एनी केस, चाहे कुछ भी हो, there was this man in the makeup department, चाहे कुछ भी हो जाया यहाँ पर एक ऐसा व्यक्तित था, जो चाहेगा, सुबू के लिए सबसे बुरे हो, सुबू का बुरा चाहेगा.